हेलो, जय हिंद। मैं प्रमेंद्र आप सबका स्वागत करता हूं लर्न विद Pramendra Rawat में। इस सेशन में हम सॉल्व करेंगे आर्मी जीडी के लिए maths का प्रैक्टिस सेट 35। इस सेट को शुरू करने से पहले आपके लिए एक क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को आपको खुद से सॉल्व करना है और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। इसका जो सॉल्यूशन है वो मैं आपको वीडियो के अंत में प्रोवाइड करूंगा। ये क्वेश्चन पूछा गया था सीजीएल मेंस 2016 में। चलिए शुरू करते हैं सेट को। पहला क्वेश्चन आपका है थ्री एक्स क्यूब बराबर तीन सौ पिचहत्तर हो तो एक्स की वैल्यू ज्ञात कीजिए। आपको दे रखा है थ्री एक्स क्यूब बराबर तीन सौ पिचहत्तर, एक्स क्यूब बराबर क्या होगा तीन सौ पिचहत्तर बटे तीन। ये तीन यहाँ गुणा में था, जैसे ही हम पक्षांतर करेंगे ये जाएगा बट्टे में। तीन से कटेगा तीन एक बार, सात कटेगा तीन दूना छः, बचा एक और पाँच पंद्रह, तीन पंजे पंद्रह। तो एक्स क्यूब बराबर कितना आ गया एक सौ पच्चीस, ठीक है। तो एक सौ पच्चीस किसका क्यूब होता है पाँच का, तो एक्स बराबर क्या होगा पाँच, option number B. Next question है, इसकी वैल्यू ज्ञात कीजिए। तो एक सौ सात गुणा एक दशमलव जीरो सात गुणा दस दशमलव तीन, तो तीन से गुणा करेंगे, तीन सता इक्कीस को एक हासिल दो, तीन जीरो को जीरो प्लस दो दो, तीन एकम तीन। उसके बाद जीरो से अगर गुणा करेंगे तो यहाँ पे आएगा जीरो, पूरा जीरो हो जाएगा। उसके बाद एक से करेंगे तो एक गुणा एक सौ सात बराबर एक सौ सात, एक दो सात और तीन दस, दस और एक ग्यारह, और दशमलव के बाद कितने अंक हैं एक दो तीन, तो यहाँ पे भी एक दो तीन अंक से पहले क्या आएगा दशमलव। तो ऑप्शन नंबर इसका होगा ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन है, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। यहाँ पे आपको दिया है cos theta plus sine theta बराबर रूट कॉस थीटा। अब मैं दोनों पक्षों में स्क्वायर करता हूँ, ठीक है, दोनों, दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में स्क्वायर करने पर, दोनों पक्षों में स्क्वायर करने पर, दोनों पक्षों में जब स्क्वायर करेंगे तो उसके बाद क्या होगा, देखिए यहाँ मैं स्क्वायर करता हूँ तो यहाँ होगा cos theta plus sine theta का होल स्क्वायर बराबर में होगा, यहाँ पे रूट टू था, ठीक है, रूट टू कॉस थीटा का स्क्वायर। अब इस स्क्वायर को अगर हम खोलते हैं तो यहाँ पे आएगा कॉस स्क्वायर थीटा, ये है ए और ये है बी, ए प्लस बी। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A और बी। तो A square cos square theta plus B square में क्या है, sine square theta plus two cos theta sine theta बराबर में आपका आएगा रूट टू का स्क्वायर क्या होता है टू, और कॉस थीटा का स्क्वायर होगा कॉस स्क्वायर थीटा। इसके बाद इसको पक्षांतर करते हैं, इन दोनों को लेके जाते हैं यहाँ और इसको छोड़ते हैं यहाँ पे, ठीक है। Cos two cos theta sine theta बराबर होगा two cos square theta minus आएगा आपका कॉस स्क्वायर थीटा और प्लस में आपका, सॉरी माइनस में आपका आएगा माइनस, यहाँ से साइन स्क्वायर थीटा प्लस का है, यहाँ जाएगा माइनस का माइनस साइन स्क्वायर थीटा। इसके बाद यहाँ तो आपका है two cos theta sine theta बराबर आपका होगा दो कोज स्क्वायर थीटा में से एक कोज स्क्वायर थीटा अगर जाएगा तो कितना बचेगा, cos square theta minus sine square theta. इसके बाद अगर हम इसको खोलते हैं तो ये फॉर्मूला होता है आपका A square minus B square बराबर क्या होता है, A plus B into A minus B. तो इस फॉर्मूले को अगर हम खोलते हैं तो ये होगा cos theta A plus B, cos theta plus sine theta into cos theta minus sine theta, ठीक है। और यहाँ पे आपका है two cos theta sine theta. इसके बाद इसकी वैल्यू हमें दे रखी है, ठीक है, sine theta plus cos theta या cos theta plus sine theta की वैल्यू हमें क्या दे रखी है, इसकी वैल्यू हमें दे रखी है, इसकी वैल्यू क्या दे रखी है रूट टू कॉस थीटा। तो इसके स्थान पे हम लिखेंगे रूट टू कॉस थीटा इस पूरे के स्थान पे, ठीक है। और यहाँ पे आपका ये हमें पूछा गया है cos theta minus sine theta बराबर में आपका है two cos theta sine theta. तो इसकी वैल्यू हमें ज्ञात करनी है, ठीक है। अब इसके बाद इसको पक्षांतर करेंगे तो आगे मैं इसको लिखता हूँ, तो यहाँ पे आगे सॉल्व करते हैं हम। तो यहाँ पे था आपका two cos theta sine theta बराबर में था रूट टू इसका मान कितना था? Root two cos theta into cos theta minus into cos theta minus sine theta. इसके बाद इसको हम पक्षांतर करते हैं तो यहाँ पे होगा two cos theta into sine theta बट्टे में आपका आएगा रूट टू कॉस थीटा बराबर cos theta minus sine theta. तो इसकी वैल्यू अब क्या आएगी? कॉस थीटा से कॉस थीटा कट गया और रूट टू से टू कितनी बार कटेगा? रूट टू बार, ठीक है। टू को हम क्या लिख सकते हैं? Two root two into root two इसके गुणनखंड हम कर सकते हैं, टू के गुणनखंड। तो दो बराबर हम ये लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से क्या होगा, नीचे आपका रूट टू था, एक रूट टू से एक रूट एक रूट टू कट गया तो कितना बचेगा? रूट टू। तो यहाँ आपका बच गया रूट टू, यहाँ पे आपका है बचा है साइन थीटा। तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई? Cos theta minus sine theta की वैल्यू क्या आई? Root two sine theta, option number option number A. अगला प्रश्न है, स, एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग कितनी भुजाओं के वर्ग के योग के बराबर होता है? तो ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, ये होता है आपका ऑप्शन नंबर सी, दो भुजाओं के वर्ग के योग के बराबर। एक होता है लंब और एक होता है आधार। न्यून कोण न्यून कोण कितनी डिग्री का होता है? तो न्यून कोण होता है नब्बे डिग्री से छोटा, ठीक है, नब्बे डिग्री से छोटा, जैसे साठ साठ साठ, तो ये नब्बे डिग्री से जो छोटा होगा वो क्या होगा? न्यून कोण होगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, एक घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है? कोई घन घन आपको दिया हुआ है, ये आपका एक घन है, ठीक है, तो इसका अगर इसकी एक कोर क्या है, ए है, तो इसका जो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल या टोटल सरफेस एरिया क्या होगा? सिक्स ए स्क्वायर, क्या होगा? सिक्स ए स्क्वायर। इसके बाद आपको दिया है, एक अर्धवृत्त का क्षेत्रफल इतना वर्ग मीटर है तो वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है? पूरे वृत्त का क्षेत्रफल होता है, वृत्त का क्षेत्रफल क्षेत्रफल बराबर होता है पाई आर स्क्वायर. अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा? अर्धवृत्त का क्षेत्रफल बराबर होगा पाई आर स्क्वायर बटे दो, और इसकी वैल्यू हमें कितनी दे रखी है? तीन सौ आठ। तो पाई आर स्क्वायर बटे दो, ये भी वृत्त का क्षेत्रफल है, अर्धवृत्त का, और यहाँ पर जो तीन सौ आठ है वो भी क्या है? अर्धवृत्त का क्षेत्रफल है। तो बट्टे दो बराबर आपका होगा तीन सौ आठ।
इस दो को हम क्या करते हैं, पक्षांतर पाई आर स्क्वायर बराबर होगा तीन सौ आठ, यहाँ पे भाग में था, यहाँ जाएगा गुणा में। अब पाई का मान रखेंगे बाईस बटे सात गुणा आर स्क्वायर बराबर आपका होगा तीन सौ आठ गुणा दो, आर स्क्वायर बराबर होगा तीन सौ आठ गुणा दो गुणा में आपका आएगा सात और बट्टे में आपका जाएगा बाईस। दो से बाईस कट गया ग्यारह बार और ग्यारह से तीन सौ आठ कटेगा ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह अट्ठा अट्ठासी, अट्ठाईस बार। तो आर स्क्वायर बराबर आपका क्या बचा है, आर स्क्वायर बराबर आपका बचा है अट्ठाईस गुणा सात। अट्ठाईस के गुणनखंड क्या होते हैं, दो दूनी चार सत्ता अट्ठाईस और गुणा में आपका है सात। तो यहाँ पे अगर आर आर बराबर हम लिखते हैं तो ये होगा रूट दो गुणा दो गुणा सात गुणा सात। जैसे ही आर का स्क्वायर हटाएंगे यहाँ लगेगा आपका अंडर रूट और यहाँ से हम जोड़े बनाएंगे, ठीक है। एक जोड़ा यहाँ पे बन गया, एक यहाँ पे बन गया, तो यहाँ से दो एक बार बाहर आ जाएगा और यहाँ से सात एक बार बाहर आ जाएगा। तो इसकी त्रिज्या आर बराबर क्या होगी, सात दूना चौदह मीटर, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, दो संख्याओं के अनुपात, दो संख्याओं का अनुपात एक अनुपात तीन है और उनका योग 240 है, तो उनका अंतर क्या होगा। तो इनका अनुपात तो क्या है, एक अनुपात तीन, तो अनुपात का जो योग है वो क्या है, तीन और एक चार, और वैसे जो वास्तविक योग है वो कितना है, 240। तो ये भी योग है और ये भी योग है। इसका मतलब क्या है, चार की वैल्यू कितनी है, 240, एक की वैल्यू कितनी होगी, 240 बटे चार, चार से कटेगा, चार छक्का चौबीस, साठ बार। तो एक की वैल्यू कितनी आ गई, साठ। अब इसने पूछा क्या है, उनका अंतर, अंतर मीन्स इन दोनों के बीच कितने का डिफरेंस है। तो तीन में से एक को अगर हम माइनस करेंगे तो कितने का डिफरेंस है, दो का। तो दो की वैल्यू हमें पूछी है, तो दो बराबर क्या होगा, साठ गुणा दो बराबर होगा एक सौ बीस। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। अगला प्रश्न है, ये वाला क्वेश्चन मुझे लग रहा है रिपीट हुआ है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, पहले ये वाली साइड को सॉल्व करते हैं, फिर उसके बाद हम ये वाली साइड को सॉल्व करते हैं। इसको बोलते हैं लेफ्ट हैंड साइड और इसको बोलते हैं राइट हैंड साइड, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। पहले हम सॉल्व कर, सॉल्व करते हैं लेफ्ट हैंड साइड को। इसको थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड में आपका है दो एक्स प्लस दो कोष्टक के अंदर है, फिर आपका है एक्स प्लस तीन, ये भी कोष्टक के अंदर है, फिर प्लस है आपका आठ तो इसको हम पहले सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो इसका गुणा क्या करते हैं, पहले इस दो दो एक्स से जो है इस वाले सम, इसको जो है पूरा क्या करते हैं, गुणा करते हैं। तो पहले दो एक्स से गुणा करेंगे एक्स को, उसके बाद गुणा करेंगे तीन को, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे दो एक्स गुणा में एक्स, बीच में है आपका प्लस, यहाँ पे भी है प्लस, यहाँ पे प्लस इंटू प्लस प्लस दो एक्स गुणा तीन, दो एक्स गुणा तीन, फिर प्लस में आपका आएगा दो गुणा एक्स, दो गुणा एक्स, प्लस में आपका आएगा दो गुणा तीन, पहले दो से एक्स को, फिर दो से ही किसको, तीन को, दो गुणा तीन प्लस आपका है आठ, तो यहाँ पे आपका आएगा दो एक्स स्क्वायर, एक्स दो बार है, प्लस में आपका आएगा दो तिया छः एक्स, प्लस में आपका आएगा दो एक्स, प्लस में आपका आएगा तीन दूना छः प्लस आठ। इसके बाद इसको आगे अगर हम सोल्व करते हैं तो यहाँ पे आएगा दो एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स यहाँ पे है, दो एक्स यहाँ पे, कितने हो गए आठ एक्स प्लस यहाँ पे आठ था, ठीक है, यहाँ पे केवल आठ था, आठ और छः चौदह। तो जो ये लेफ्ट हैंड साइड है इसका जो आंसर है वो इतना आ गया, ठीक है। उसके बाद अगर हम राइट हैंड साइड को सॉल्व करते हैं तो उसमें क्या है, two x plus one into x plus five. तो यहाँ पे भी पहले टू एक्स से इसको गुणा करेंगे, फिर टू एक्स से इसको पाँच को गुणा करेंगे। तो यहाँ पे आपका होगा two x into x plus two x into five. उसके बाद एक से इसको गुणा करेंगे तो यहाँ पे आएगा एक गुणा एक्स एक्स प्लस एक गुणा पाँच पाँच। तो यहाँ पे हो गया आपका दो एक्स स्क्वायर प्लस दो पंजे दस एक्स प्लस एक्स प्लस पाँच। तो यहाँ पे तो हो गया दो एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पे हो जाएगा दस और एक ग्यारह एक्स प्लस पाँच प्लस पाँच। तो ये हो गया आपका राइट हैंड साइड। अब इन दोनों को जो है यहाँ पे लिख लेते हैं, ठीक है। ये आपका आया है लेफ्ट हैंड साइड में, ये एल एच एस बराबर होता है आर एच एस। तो इसको यहाँ पे रखेंगे तो ये है दो एक्स स्क्वायर प्लस आठ एक्स प्लस चौदह। तो यहाँ पे आपका है दो एक्स स्क्वायर प्लस ग्यारह एक्स ग्यारह एक्स प्लस पाँच। अब इनको पक्षांतर करते हैं तो यहाँ पे आएगा दो एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स स्क्वायर, फिर प्लस में आपका आएगा चौदह, और इस आठ एक्स को हम लेके जाते हैं उधर और इस पाँच को लेके आते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये आठ एक्स वहाँ जाएगा, यहाँ पे ग्यारह एक्स हैं, आठ एक्स वहाँ जाएगा, माइनस का होगा, ग्यारह में से आठ गया तीन एक्स। तो यहाँ आपका बचेगा दो एक्स स्क्वायर में से दो एक्स स्क्वायर गया जीरो, यहाँ आपका बचेगा चौदह में से पाँच गया नौ, बराबर में आपका है तीन एक्स। तो एक्स बराबर कितना होगा नौ बटे तीन, तीन से कट गया तीन बार, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई तीन, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, एक रेलगाड़ी 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है, यह एक खंभे को 18 सेकंड की रफ्तार से तय करती है, तो गाड़ी की लंबाई क्या होगी? तो लंबाई आपको मीटर में दे रखी है, तो आपको पहले किलोमीटर प्रति घंटे को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इसकी जो स्पीड है वो कितनी है, 40 किलोमीटर प्रति घंटा। तो इसको हम मीटर पर सेकंड में अगर बदलते हैं तो 40 गुणा गया पाँच बटे अट्ठारह मीटर पर सेकंड, इसकी स्पीड ये हो गई, ठीक है। और टाइम कितना है, 18 सेकंड। तो डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम। ये फॉर्मूला मैंने पहले आपको बताया है कि ये फॉर्मूला कैसे आया। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ स्पीड की जगह में कितना है, 40 गुणा पाँच बटे अट्ठारह, टाइम कितना है अट्ठारह सेकेंड, अट्ठारह से अट्ठारह कट गया तो पाँच चौको बीस यानी दो सौ मीटर। तो इसकी जो डिस्टेंस होगी या इसकी जो दूरी होगी वो कितनी होगी, 200 मीटर। अगला प्रश्न है, इसमें केवल एक फॉर्मूले का यूज़ करना है। ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर क्या होता है, A square plus B square plus two A B. तो यहाँ पे मैं लिखूँगा ये वाला लिखूँगा, ठीक है। ए प्लस बी का होल स्क्वायर में क्या लिखूँगा ये, तो A square plus B square plus two A B, उसके बाद आपके पास है minus A square minus A square, ठीक है। ए प्लस बी का होल स्क्वायर के स्थान पे हमने क्या लिख दिया, ये लिख दिया, ठीक है। तो ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट गया, बी स्क्वायर से यहाँ पे बी स्क्वायर है, ठीक है, बी स्क्वायर से बी स्क्वायर कट गया, यहाँ क्या बच गया टू ए बी। तो ऑप्शन नंबर इसका क्या है, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, उस वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात करो जिसका व्यास क्या है, पाँच सेंटीमीटर है। कोई वृत्त दे रखा है, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, तो बाईस बटे सात, और आर कितना है, आर होगा व्यास का आधा, व्यास कितना है पाँच, पाँच बटे दो। तो यहाँ पे आर के स्थान पे लिखेंगे पाँच बटे दो, यहाँ पे भी पाँच बटे दो, पाँच बटे दो, दो बार लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि आर का क्या है स्क्वायर। तो दो से कट गया ग्यारह बार, ग्यारह पंजे पचपन, पचपन गुणा पाँच, तो पाँच पंजे पच्चीस, पाँच पंजे पच्चीस और दो सत्ताईस बटे सात दूना चौदह। तो चौदह से अगर इसको डिवाइड करते हैं तो ये आएगा चौदह एकम चौदह, यहाँ पे बच गया तेरह, एक सौ पैंतीस, तो चौदह नमा एक सौ छब्बीस बचा नौ, तो चौदह छक्का चौरासी। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही है, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। आगे भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, आपको नहीं आएगा तो आप इसमें बेसिक से बिल्कुल भाग दे के कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे चौदह एकम चौदह, फिर बचेगा तेरह, फिर पाँच, चौदह नमा एक सौ छब्बीस, ऐसे करके, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इसका वर्गमूल क्या होगा? मैंने आपको बताया था आपको जो वर्ग हैं वो कितने तक याद करने हैं, एक से लेकर तीस तक। इससे आपको रीजनिंग में साथ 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 ही मैथ में भी आपको क्या मिलेगी, हेल्प मिलेगी। तो अगर आपको इसका स्क्वायर याद होगा, ये किसका स्क्वायर है, तो इसका वर्गमूल भी वही होगा, ठीक है। तो ये है आपका सत्ताईस का स्क्वायर, ऑप्शन नंबर बी। बाकी इसको जो निकालने का तरीका है सात सौ उनतीस, यहाँ से हम राइट साइड से जोड़े बनाते हैं और यहाँ पे एक ये सिंगल बच गया, ठीक है। उसके बाद हम एक ऐसी संख्या सोचते हैं जिसका स्क्वायर करने पर या तो सात आए या फिर उससे छोटी संख्या आए। तो ऐसी संख्या है दो, दो दूना चार। इसके बाद इसमें से इसको माइनस करेंगे कितना आएगा तीन, उतर के आएगा उनतीस। उसके बाद जिस दो से हमने यहाँ गुना किया था उसको यहाँ पे ऐड भी करेंगे, दो और दो चार। उसके बाद यहाँ पे ऐसी संख्या सोचनी है जिससे, जिसको यहाँ पे रखने से उसको यहाँ उसी संख्या से गुणा करने पे क्या है, इतना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं रखता हूँ सात और यहाँ पे भी मैं रखता हूँ सात, तो सात सत्ता उनपचास, सात चौको अट्ठाईस और चार बत्तीस। तो इसका जो, इसका जो वर्गमूल आएगा वो कितना आएगा, सत्ताईस। बाकी आप याद कर सकते हैं। अगला है, इसका जो अगला नंबर होगा वो क्या होगा, तीन गुणा किया तीन से, तीन तिया नौ, फिर तीन से गुणा किया नौ तिया सत्ताईस, फिर तीन से गुणा किया इक्यासी, फिर इक्यासी को अगर मैं तीन से गुणा करता हूँ तो तीन एकम तीन, तीन अट्ठा चौबीस, दो सौ तैंतालीस इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। लास्ट प्रश्न है, ये तो एक फॉर्मूला ही आपको पूछ लिया गया है, sine square theta, sorry sine square theta plus cos square theta, अगर आपको याद हो तो आप कमेंट में टाइप कीजिएगा। इसका जो आंसर होता है वो होता है एक, बराबर होता है एक। दूसरा फॉर्मूला था one plus tan square theta बराबर होता है सेक स्क्वायर थीटा। तीसरा फॉर्मूला था one plus cot square theta बराबर होता है कोसेक स्क्वायर थीटा। चलिए इस क्वेश्चन को अब सॉल्व करते हैं। किसी वस्तु के लागत मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात क्या है, बीस अनुपात इक्कीस है, उस पर प्राप्त होने वाला लाभ प्रतिशत बताइए। यहाँ पे जो है आपको दिया हुआ है the ratio of cost price and selling price of an article is twenty is to twenty one, then gain percent on it is. C P क्रय मूल्य, रेशियो एस पी, इन दोनों का जो रेशियो है वो क्या है, बीस अनुपात इक्कीस है। अगर मैं यहाँ से प्रॉफिट निकालूं तो प्रॉफिट होगा S P minus C P, तो प्रॉफिट क्या होगा, इक्कीस माइनस बीस बराबर एक। तो प्रॉफिट प्रतिशत क्या होता है, प्रॉफिट अपॉन क्रय मूल्य बट गुणा सौ, तो प्रॉफिट कितना है एक और क्रय मूल्य कितना है बीस, गुणा में आपका आएगा सौ, तो बीस से कट गया पाँच बार, तो कितना आएगा पाँच प्रतिशत। तो चलिए इस प्रैक्टिस सेट में बस इतना ही, पढ़ते रहिए।
Signing out.